सबसे पहले दोस्तों आपको और आपके परिवार को होली की ढेर सारी शुभकामनाएं और मैं कामना करता हूं कि होली का यह त्योहार आपके और आपके परिवार के लिए कई सारी खुशियां लेके आए। तो हेलो दोस्तों, मेरा नाम है अशोक और आप देख रहे हैं आपका अपना यूट्यूब चैनल सीडीटी सोल्यूशन। और आज की इस वीडियो में हम बात करने वाले हैं दोस्तों NIT के द्वारा लॉन्च किए गए कुछ Free Workshop के बारे में, जिसे फ्री पे अटेंड करके आपको सिर्फ नॉलेज ही नहीं मिलने वाला है बल्कि आप NIT का certificate बिल्कुल फ्री पे पाने वाले हो। दोस्तों ऐसे कई सारे प्लेटफॉर्म अवेलेबल है जहां पे आप NIT के प्रोफेसर का फ्री कोर्स तो अटेंड कर सकते हो, लेकिन जब बात आती है certificate की तो आपको NIT का certificate बिल्कुल फ्री पे नहीं मिल पाता है। उसके लिए आपको अच्छे खासे पैसे पे करने होते हैं, लगभग आपको डेढ़ रुपए से दो हजार रुपए पे करना होता है, तब जाके आपको certificate मिल पाता है। लेकिन आज की इस वीडियो में दोस्तों मैं आपको जिस वेबिनार के बारे में बताऊंगा इसमें आपको artificial intelligence, machine learning, IoT, python के बेसिक लाइब्रेरी का नॉलेज मिलेगा, पर साथ में आपको NIT का free certificate भी मिलेगा। तो वीडियो में जरूर लास्ट तक बने रहिएगा दोस्तों और इस पे जरूर अप्लाई करिएगा। यहाँ पे दोस्तों दो अलग अलग NIT की तरफ से ये नोटिफिकेशन आया है। एक नोटिफिकेशन दोस्तों Mnnit की तरफ से आया है, Motilal Nehru National Institute Of Technology की तरफ से आया है, और दूसरा जो नोटिफिकेशन है दोस्तों वो NIT जालंधर की तरफ से आया है। इन दोनों के बारे में दोस्तों आगे की इस वीडियो में हम बात कर रहे होंगे, लेकिन इसके पहले दोस्तों अगर आपने अब तक हमारे इस चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो इसे सब्सक्राइब कर दीजिए, वीडियो को लाइक कर दीजिए और टेलीग्राम चैनल से जरूर जुड़िएगा दोस्तों, जहां पे आपको इस तरह के इंफॉर्मेशन रेगुलर मिलते रहते हैं। तो सबसे पहले हम बात करते हैं दोस्तों Motilal Nehru National Institute Of Technology Allahabad की तरफ से आए इस नए वर्कशॉप के नोटिफिकेशन के बारे में। इसके लिए दोस्तों आपको सबसे पहले इनके ऑफिशियल वेब पेज पे आना होगा और आप यहां पे देख सकते हैं इनके तरफ से एक नया नोटिफिकेशन आया है, one week free online workshop on artificial intelligence in vision and IoT. तो यहां पे दोस्तों आपको IoT और artificial intelligence का पूरा नॉलेज भी मिलने वाला है। यहां पे आपको थ्योरेटिकल और प्रैक्टिकल दोनों ही नॉलेज मिलने वाला है। और ये जो वर्कशॉप है दोस्तों ये एक वीक लंबी होने वाली है, जिसे कंप्लीट करने पे आपको इनके तरफ से certificate भी मिलने वाला है। इसमें रजिस्ट्रेशन करने की जो लास्ट डेट है दोस्तों वो 9 अप्रैल है, इसके पहले आपको रजिस्टर कर देना है। जैसे ही आप इस लिंक पे क्लिक करेंगे दोस्तों इसका पूरा कंप्लीट डिटेल आपके सामने आने लग जाएगा। तो यहां पे दोस्तों इन्होंने पूरा कोर्स का कंटेंट बताया है कि आपको यहां पे क्या-क्या चीजें सिखाई जाने वाली है। तो यहां पे दोस्तों बेसिकली आपको artificial intelligence का पहले तो बेसिक सिखाया जाएगा, उसके बाद आपको एनएलपी नेचुरल लैंग्वेज प्रोसेसिंग के बारे में सिखाया जाएगा, artificial intelligence machine learning का किस तरीके से वीडियो स्टेगनोग्राफी में यूज किया जाता है ये बताया जाएगा, IoT का बेसिक सिखाया जाएगा और इसके अलावा आपको यहाँ पे स्मार्ट एप्लीकेशन डिजाइन करना भी सिखाया जाएगा। तो अगर आप दोस्तों अपने फाइनल ईयर का प्रोजेक्ट बनाना चाहते हो तो ये वर्कशॉप आपके लिए काफी ज्यादा इंपॉर्टेंट हो सकता है। आप इसे पढ़ के artificial intelligence, machine learning और IoT को किस तरीके से कंबाइन करना है इसका नॉलेज ले सकते हो और इसके बेसिस में एक अच्छा सा प्रोजेक्ट बना के अपने कॉलेज में भी सबमिट कर सकते हो, प्लेसमेंट के दौरान दे सकते हो। यहाँ पे दोस्तों इन्होंने प्रोफेसर का, बी का बारे, के बारे में बताया जो कि आपकी यहाँ पे ट्रेनिंग कराने वाले हैं। यहाँ पे आप रजिस्ट्रेशन फीस देख सकते हैं दोस्तों। यहाँ पे इन्होंने लिखा है कि ये जो वर्कशॉप होने वाला है ये पूरा फ्री ऑफ कॉस्ट है और ये ऑनलाइन मोड में होने वाला है। आपको इसे दोस्तों घर बैठे हुए अटेंड करना है।
अब अगर बात कर लें दोस्तों कोर्स का कंटेंट क्या होने वाला है, कितने बजे कोर्स होने वाला है, तो यहाँ पे दोस्तों इन्होंने पूरा डे और यहाँ पे पूरा टाइम बताया है कि ये जो सेशन है ये मॉर्निंग 10 बजे स्टार्ट होगा, जो कि दोपहर के 1:15 तक चलने वाला है। लगभग यहाँ पे आपकी तीन से साढ़े तीन घंटे की डेली ट्रेनिंग होने वाली है, जिसमें आपको देख सकते हैं थ्योरेटिकल और हैंड्स ऑन प्रैक्टिस आपको दोनों ही यहाँ पे मिलेगा। और लास्ट में आप यहाँ पे देख सकते हैं कि लास्ट में आपको यहाँ पे जैसे आप फीडबैक दे देंगे तो आपको यहाँ पे certificate डिस्ट्रीब्यूशन डिस्ट्रीब्यूशन भी किया जाएगा। तो इसमें अगर आप अप्लाई करना चाहते हैं दोस्तों तो आपको ऊपर यहाँ पे लिंक मिल रहा है, इस पे आपको क्लिक करना है। जैसे आप इस पे क्लिक करेंगे दोस्तों आपके सामने कुछ इस तरीके का वेब पेज आएगा, जहां पे आपको अपना बेसिक डिटेल फिल करना है। इसे दोस्तों करने के लिए कोई भी अप्लाई कर सकता है। अगर आप बी बीटेक किसी भी ब्रांच से कर रहे हैं तो आप इस पर रजिस्टर कर सकते हो, या फिर आप बीसीए कर रहे हो, एमसीए कर रहे हो या एमई एमटेक कर रहे हो तो आप इसके लिए अप्लाई कर सकते हो। यूजी के स्टूडेंट हो, आप पीजी के स्टूडेंट हो, या अगर आप पास आउट हो चुके हो दोस्तों तो भी आप इसमें अप्लाई कर सकते हो। यहां पे दोस्तों जब आप अप्लाई करोगे तो इसके बाद आपके सामने आपके पास एक मेल आएगा, और अगर आपका यहां पे फॉर्म एक्सेप्ट हो जाता है तो आपको आपके ईमेल आईडी पे गिवन डेट पे एक लिंक मिलेगा, जिस पे क्लिक करके आप लेक्चर्स को अटेंड कर पाओगे। आगे का सारा इंफॉर्मेशन दोस्तों आपको ईमेल के थ्रू पता चल जाएगा। एक और चीज दोस्तों, इसमें अप्लाई करने की वैसे लास्ट डेट तो 9 अप्रैल है, लेकिन आप इस पे जल्द से जल्द अप्लाई कर दीजिएगा, क्योंकि यहाँ पे लिमिटेड नंबर ऑफ सीट होती है दोस्तों। जैसी आप यहाँ पे रजिस्ट्रेशन कर लोगे, नंबर ऑफ रजिस्ट्रेशन जैसे यहाँ पे ज्यादा हो जाएंगे तो ऑटोमेटिकली ये लिंक जो है दोस्तों ये डिसेबल हो जाएगा। अगर आप इस गूगल डॉक के फॉर्म पे क्लिक करते हो, ये गूगल डॉक फॉर्म आपको क्लोज मिलता है, इसका मतलब दोस्तों नंबर ऑफ रजिस्ट्रेशन यहाँ पे ज्यादा हो चुका है। तो अगर आप दोस्तों इस तरह का नोटिफिकेशन चाहते हो तो आप हमारे इस चैनल को सब्सक्राइब करके जरूर रखना और नोटिफिकेशन बटन को जरूर ऑन कर देना, ताकि जब भी मैं इस तरह का इंफॉर्मेशन आपके लिए लेके आऊं तो आप तक सबसे पहले ये नोटिफिकेशन पहुंच पाए। अब हम बात करते हैं दोस्तों जो दूसरा नोटिफिकेशन आया है जो कि NIT जालंधर की तरफ से आपको मिल रहा है, इसके बारे में। NIT जालंधर के इन वर्कशॉप को अटेंड करने के लिए दोस्तों आपको NIT जालंधर के ऑफिशियल वेबसाइट पर आना होगा, जहां पे आप इसका अपकमिंग इवेंट पे इसका इंफॉर्मेशन देख सकते हैं। यहाँ पे दो वर्कशॉप अभी आपके लिए ओपन है। पहला दोस्तों है air pollution and health hazard का, तो इस पे दोस्तों कोई भी अप्लाई कर सकता है। अगर आप किसी भी डिग्री के स्टूडेंट हैं, आप किसी भी कॉलेज में पढ़ते हो, आप इसके लिए अप्लाई कर सकते हैं। वहीं पे दोस्तों यहाँ पे जो दूसरा आपको यहाँ पे वर्कशॉप दिखाई दे रहा है, इसका टाइटल आप देख सकते हैं
Advance in communication
and signal processing, जिसमें दोस्तों artificial intelligence machine learning का किस तरीके से आपका इसमें यूज करना है, ये सारा चीज आपको सिखाया जाने वाला है। ये दोस्तों चार दिन की ट्रेनिंग होने वाली है, वहीं पे ये एक दिन का वर्कशॉप होने वाला है। करने पे आपको NIT जालंधर की तरफ से बिल्कुल फ्री पे certificate मिलने वाला है।
इसे अटेंड करने।
जैसे आप इस पे क्लिक करेंगे दोस्तों, इसका जो ब्रोशर है वो आपके सामने आने लग जाएगा और आप यहाँ पे देख सकते हैं कि यहाँ पे इन्होंने बताया कि इसके लिए कोई भी अप्लाई कर सकता है। और यहाँ पे रजिस्ट्रेशन का आप यहाँ पे देख सकते हैं, रजिस्ट्रेशन का आपको लिंक भी मिल रहा है जिस पे आप क्लिक करेंगे तो आपके सामने दोस्तों कुछ इस तरीके का एक पेज आता है जिसे आपको फिल करना होता है। वहीं पे दोस्तों आप यहाँ पे ये भी देख सकते हैं कि यहाँ पे इन्होंने ई certificate के बारे में बताया है कि जो लोग इसे अटेंड कर लेंगे उन्हें पार्टिसिपेट करने पे यहाँ पे ई certificate इनके तरफ से प्रोवाइड किया जाएगा। लास्ट डेट दोस्तों इस पे 30 मार्च है, इसके पहले आपको इस पे अप्लाई करना है। वहीं पे दोस्तों इसमें दोस्तों आपको इमेज प्रोसेसिंग में किस तरीके से machine learning का यूज करना है, वीडियो प्रोसेसिंग में किस तरीके से python की लाइब्रेरीज का यूज करना है, 5G communication का किस तरीके से यूज होता है, ये सारा चीज आपको यहाँ पे ट्रेनिंग मिलने वाला है। आप यहाँ पे भी देख सकते हैं दोस्तों, इसमें भी रजिस्ट्रेशन बिल्कुल फ्री है और अगर आप 75% अटेंडेंस यहाँ पे दे देते हैं तो आपको यहाँ पे ई certificate इनके तरफ से इश्यू हो जाएगा, कोई भी यहाँ पे आपका एग्जाम नहीं होने वाला है। दोनों ही दोस्तों मैं आपको जो वर्कशॉप बता रहा हूं उसे आपको अटेंड करना है, नॉलेज लेना है और उसके बाद आपको यहाँ पे certificate बिल्कुल फ्री पे मिल जाएगा। अब अगर आप इसमें अप्लाई करना चाहते हैं दोस्तों तो ये रजिस्ट्रेशन का लिंक आपको यहाँ पे मिल रहा है जिस पे आपको क्लिक करना है और एक गूगल डॉक का फॉर्म आपके पास आता है जिसे आपको फिल कर देना है। तो दोस्तों इसमें रजिस्ट्रेशन कभी भी क्लोज हो जाएगा तो आप इसके लिए जल्द से जल्द रजिस्ट्रेट कर दीजिएगा, क्योंकि जैसे यहाँ पे नंबर ऑफ रजिस्ट्रेशन ज्यादा होंगे तो ये फॉर्म दोस्तों यहाँ पे क्लोज हो जाएंगे। तो I hope दोस्तों आपको मेरी ये वीडियो पसंद आई होगी, तो आप इस वीडियो को लाइक कर दीजिए, चैनल को सब्सक्राइब कर दीजिए और टेलीग्राम चैनल से जुड़ना मत भूलिएगा। Thank you.